तो एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Career Consulties में, जहां हम देते हैं जानकारी आपको करियर और एम्प्लॉयमेंट से जुड़ी। तो करियर और एम्प्लॉयमेंट से जुड़ा ये वीडियो है capital trust limited के ऊपर। जी हाँ, एक NBFC और ये microfinance की जॉब नहीं है। तो अगर आपको टाइम हो चुका है microfinance में दो से तीन साल का और अब आपका लगता नहीं है मन microfinance इंडस्ट्री में काम करने का, या आप हैं फ्रेशर ग्रेजुएट और स्टार्ट करना चाहते हैं अपनी जर्नी एक फाइनेंस कंपनी के साथ, तो ये वीडियो हो सकता है आपके काम का, क्योंकि मिलने वाली है एक लोकल जॉब। जी हाँ, आपके अपने खुद के डिस्ट्रिक्ट में ही मिलती है ये जॉब और NBFC के साथ बांटने होते हैं इंडिविजुअल बिजनेस लोन, जिसे कि हम एमएसएमई लोन कहते हैं। इस जॉब की सबसे पहली खास बात यह है कि इसमें microfinance की तरह डोर टू डोर जा करके बहुत सारी महिलाओं को इकट्ठा कर करके आपको लोन नहीं बांटना होता है, बल्कि आपको टच करना होता है गांव-गांव के बिजनेस हाउसेस को, यानी कि किराना शॉप्स, छोटे कुटीर उद्योग, डेयरी फार्मिंग, पोल्ट्री फार्मिंग, ऐसे बिजनेसेस को टारगेट करना होता है। वेल, एमएसएमई लोन क्या होते हैं, कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है और क्या प्रोफाइल रहेगी, सारा कुछ बताऊंगा इस वीडियो में। साथ ही सैलरी, कंपनी रिव्यू और करियर अपॉर्चुनिटीज़ फर्दर क्या बनेंगी, उन सब के बारे में डिस्कशन होगा। तो जैसा कि हम जानते हैं कि microfinance बेसिकली महिलाओं का ग्रुप बना करके लोन देती है, जिसमें कि बहुत सारी महिलाओं का एक ग्रुप बनाया जाता है और उन्हें एक अनसिक्योर्ड लोन दिया जाता है। बट ये लोन कभी भी जेंट्स को नहीं देते। तो बेसिकली जेंट्स की ज़रूरतों को कौन पूरा करेगा, यानी कि उनको कोई बिजनेस करना है, उनको कोई व्यापार करना है, कुटीर उद्योग चलाना है, तो ऐसे लोन्स कौन डिसबर्स करेगा? तो डी जी हाँ, एक कंपनी है कैपिटल ट्रस्ट के नाम से, एमएसएमई यानी कि माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को लोन देती है, यानी कि किराना shops, poultry farming, dairy farming, ऐसे छोटे बड़े उद्योग या आपके शॉप्स, ऐसे बिजनेसेस जो कि गांव-गांव में बसे हुए हैं और चल रहे हैं, उनकी लोन की रिक्वायरमेंट, यानी कि उनको जहां पर भी अपने बिजनेस में फंड की रिक्वायरमेंट होती है, उसको पूरा करने के लिए ये कंपनी आगे आई है। और इस कंपनी ने गांव-गांव जा कर के अब तक 200 करोड़ रुपए का लोन बांट दिया है। ये कंपनी वैसे तो 1990 में स्टार्ट हुई थी, बट 2008 से इन्होंने अपना काम इस सेक्टर में चालू किया, यानी कि फाइनेंशियल सर्विसेज में। करंटली ये कंपनी स्टॉक एक्सचेंज में भी रजिस्टर्ड है, 200 करोड़ से ज़्यादा का लोन बांट चुकी है। 10 स्टेट्स में इसकी प्रेजेंस है, यूपी, बिहार, राजस्थान, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, हिमाचल, पंजाब, उत्तराखंड जैसे क्षेत्रों को कवर कर चुके हैं। लगभग 10 से 11 स्टेट्स में ये प्रेजेंस है इसकी और 76 से ज़्यादा इसकी ब्रांचेस अब तक हर डिस्ट्रिक्ट में खुल चुकी हैं। करंटली जो वैकेंसीज इस कंपनी में आई है वो बेस लेवल से मैं स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले जो जॉब्स हैं वो है फील्ड ऑफिसर की। फील्ड ऑफिसर को लगभग यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड मिलता है, रहने का अकोमोडेशन का भी अरेंजमेंट है सभी जॉब क्लास में। इसके बाद अगर बात करें तो क्वालिटी मैनेजर की जॉब है। क्वालिटी मैनेजर को लगभग पच्चीस हज़ार रुपये सैलरी मिलती है, इंसेंटिव और दूसरी फैसिलिटीज़ भी अवेलेबल हैं। इसके बाद आती है ब्रांच मैनेजर की जॉब, जिसमें लगभग तीस हज़ार रुपये सैलरी मिल जाती है। इसके बाद एक और पोस्ट बचती है, वो है territory credit manager. Territory credit manager basically forty five thousand का जो पैकेज है वो भी फील्ड लेवल की जॉब में ही आता है। तो बेसिकली ये थी प्रोफाइल्स जिनकी हम बात करेंगे, लेकिन इन प्रोफाइल्स में आपको करना क्या है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इंटरव्यू कैसे क्रैक करेंगे वो भी बड़ा ही महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले समझते हैं इस कंपनी को, क्योंकि इस कंपनी के बिजनेस मॉडल को जानना उतना ही ज़रूरी है जितना कि इंटरव्यू में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस। तो जैसा कि मैंने बताया, ये कंपनी महिलाओं को लोन देने वाला काम नहीं करती, हालाँकि अनसिक्योर्ड लोन ही देती है, लेकिन देती है किन को? किराना शॉप्स, बिजनेसेस और छोटे बड़े कुटीर उद्योग को, यानी कि जेंट्स को भी लोन देती है। और इन लोन्स को देने के लिए आपको इंडिविजुअल्स के जा कर के बिजनेस को आइडेंटिफाई करना पड़ता है, उनका फिजिकल वेरिफिकेशन, उनका स्टॉक्स चेक करना पड़ता है और उसके बेस पर उनके आधार कार्ड और सिविल स्कोर के बेस पर लोन डिस्ट्रीब्यूट करना होता है। फील्ड में आपका काम लीड जनरेट करने का होगा। उसके बाद आप जब फाइल तैयार कर लेंगे, वो फाइल आप ब्रांच पर लेके आएंगे और ब्रांच से उसे हेड ऑफिस भेज दिया जाएगा। लीड जनरेट करने का काम ऑनलाइन किया जाएगा और उसके बाद उसको उसकी होगी अंडरराइटिंग, यानी कि लोन, लोन देना है कि नहीं ये डिसीजन अंडरराइटर लेता है, यानी कि क्रेडिट ऑफिसर लेता है। अब क्रेडिट ऑफिसर हो सकता है कि रीजन ऑफिस में बैठे और हो सकता है हेड ऑफिस पर। एक बार क्रेडिट अंडरराइटर सारे डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करके फिजिकल वेरिफिकेशन और टेलीफोनिक कम्युनिकेशन के थ्रू जब ओवरऑल कंफर्म हो जाता है कि इस कस्टमर को लोन देना है, तो उसके बाद तीसरा स्टेप रहता है लोन डिसबर्समेंट का। एक बार लोन डिसबर्समेंट हो गया तो उसके बाद किस्तें ऑटोमेटिकली डेबिट हो जाती हैं कस्टमर के अकाउंट से। केवल आपको कस्टमर को तब विजिट करना होगा जब उसकी किस्त रुक जाएगी। बाकी टाइम आपको सिर्फ लीड जनरेट करके नए क्लाइंट्स को लेकर के आना होगा। capital trust अपने इस प्रोडक्ट का नाम देता है unsecured income generating business loan और इसका टिकट साइज़ तीस हज़ार से लेकर के पचहत्तर हज़ार रुपये तक होता है। अब ये टिकट साइज़ का डिसीजन जो होता है वो बेसिकली कस्टमर के फिजिकल स्टॉक के ऊपर होता है, यानी कि उसके पास कितना स्टॉक है, कितनी उसकी पेइंग कैपेसिटी है, कितनी उसकी रेगुलर इनकम है, ये सारी चीज़ें देखकर लीड जनरेट करने वाला व्यक्ति उसके लोन को अप्लाई करता है और इसी बेस पर जो क्रेडिट ऑफिसर या अंडरराइटिंग ऑफिसर है वो उसे लोन का अमाउंट असाइन करता है कि उसे मैक्सिमम कितना लोन हो सकता है। इस लोन का टेन्योर बारह महीने से लेकर के चौबीस मंथ तक का हो सकता है और रेट ऑफ इंटरेस्ट 32% का होता है। हालांकि इंटरेस्ट रेट काफ़ी हाई है, लेकिन ये लोग उनको सर्व करते हैं जो कि अनसर्व्ड पीपल हैं, तो ऐसे लोग बेसिकली लोन ले लेते हैं, तो आपको लोन को बेचने में उतनी दिक्कत भी नहीं आएगी। वेल, इस टाइप के लोन प्रोडक्ट को आप इनफॉर्मल एमएसएमई लोन्स भी कहते हैं। यानी कि एक हो गया फॉर्मल एमएसएमई लोन जिसमें आपका टीआर यानी कि इनकम टैक्स रिटर्न, उसके अलावा आपके फिजिकल स्टॉक वेरिफिकेशन, उसके अलावा और भी बहुत सारे दूसरे बड़े छोटे डॉक्यूमेंट्स को देखने के बाद कंपनी लोन देती है। बट एक आता है इनफॉर्मल एमएसएमई जहां पर आपको कंपनी आपके CIBIL score, Aadhaar card, PAN card, आपके फिजिकल स्टॉक वेरिफिकेशन और कुछ गारंटर्स के बेस पर आपको लोन दे देती है, वो भी अनसिक्योर्ड। तो जब आप अपने इंटरव्यू में जाएंगे तो याद रखेंगे कि आप किस जॉब पर प्रोफाइल के लाए हैं, वो है इनफॉर्मल एमएसएमई लोन्स यानी कि बिजनेस लोन्स। अगर आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। इंटरव्यू का जो पूरा प्रोसेस होगा उसे तो मैं नहीं बता सकता आपको, बट हाँ कुछ चीज़ें जो आप प्रिपेयर करके जा सकते हैं वो है अपना पर्सनल इंट्रोडक्शन, यानी कि जब आप से कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपकी पर्सनल लाइफ के ऊपर, आपके करंट एक्सपीरियंस के ऊपर, तो वो आप अच्छे से दे पाएँ। अगर आपने कुछ एक्सपीरियंस लिया है अपनी कंपनी का तो करंट कंपनी के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ के जाएँ। आप क्या करते हैं, आपकी प्रोफाइल क्या है, वो भी आप नॉलेज आपको होनी चाहिए। इसके बाद आती है कंपनी की करंट एक्सपेक्टेशन या करंट प्रोफाइल के बारे में वो कुछ क्वेश्चंस जो वो पूछेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि करंटली क्या लोन प्रोडक्ट इनका चल रहा है, वो करंटली आपको उसका जो प्रोसीजर है वो अपनी स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा। ये प्रोसीजर बेसिकली थोड़ा सा आप रट लें। यहाँ इस जॉब में ये होता है कि आप डोर टू डोर जाएंगे और वहाँ पर लोगों की लोन रिक्वायरमेंट को आइडेंटिफाई करेंगे, यानी कि बिजनेस टू बिजनेस जाएंगे, यानी कि एक दुकान से दूसरी दुकान, दूसरी दुकान से तीसरी दुकान जाएंगे और आप ऐसे बिजनेसेस को आइडेंटिफाई करेंगे जो लोग लोन लेना चाहते हैं। तो इसके बाद आता है अंडरराइटिंग प्रोसेस। तो बेसिकली ये पूरा प्रोसेस अगर आप रट लेंगे, याद कर लेंगे, समझ लेंगे तो बहुत अच्छा होगा आपके इंटरव्यू के लिए। इसके अलावा आपसे क्वेश्चन जो पीछे जा सकते हैं कि वो सिविल स्कोर क्या होता है, यानी कि किसी व्यक्ति का क्रेडिट स्कोर क्या होता है, कैसे देखते हैं, कहाँ देखा जा सकता है। इसके अलावा लोन लेने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, इसे भी आप पढ़ के जाएँ। कि इंटरव्यू में क्या पूछा जा सकता है वो मैंने आपको बता ही दिया है, प्रोफाइल आप समझ चुके हैं और कंपनी के बारे में भी जान चुके हैं। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और तब तक के लिए हम मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you so much.